तबसकार बहुत स्वागत आप तमाम दर्श्कों का प्रदेश का नमबर वन न्यू चैनल न्यूज़टीन राजस्थान पर आप देख रहे हैं न्यूज़टीन प्राइम मैं हूँ आपके साथ है मंत कुमार और मैं हूँ आपके साथ प्रियंकारा है बुलेटिन की शिरुवाद बंगलादेश से मिल रही खबर के साथ बंगलादेश में इस वक्त ग्रे है युद्ध जैसे स्थिती है और ये स्थितियां पचास साल में दूसरी बार बनती हुए दिखाई दे रही है बंगलादेश के प्रदानमती रही शेख हसीना को देश छोड़ करके भागना पड़ा है बंगलादेश में तक्ता पलट हो चुका है और इस बीच वहाँ बड़े इस तर पर प्रदर्शन जारी है और हिंसा भी की जा रही है तो आपको बता दें कि पचास साल पहले उनीस सुबह चुए तर में कम्यूनिश्ट आंदोलन के वज़े से शेख हसीना के सत्ता पलट गई थी और सेणा ने साल इसी साल शेख मुझीबर रह्मान के पूरे परिवाद की खत्या कर दी थी लेकिन शेख हसीना और उनकी बहन से एक शरण ले सकती हैं ये रिपोर्ट देखिए बांगलादेश का रक्षन आंदोलन इतिहास में दर्ज हो गया है क्योंकि इस आंदोलन ने बांगलादेश की प्रधान मंतरी शेख हसीना को सत्ता से बेदखल कर दिया ऐसे में बांगलादेश में चल रहा आरक्षन आंदोलन शुरू क्यों हुआ ये जानना बहुत जरूरी है बांगलादेश में आरक्षन की कहानी 1971 से शुरू होती है ये वो साल था जब मुक्ति संग्राम के बाद बांगलादेश को पाकिस्तान से आजादी मिली एक साल बाद 1972 में बांग्लादेश की सरकार ने स्वतंतरता सिनानियों के वन्शजों के लिए सरकारी नौकरियों में 30% आरक्षन की व्यवस्ता की 1972 से जारी आरक्षन व्यवस्था में अनारक्षित कोटा 44 फीसदी रखा गया स्वतंतरता से नानियों के परिवारों को 30 फीसदी आरक्षन दिया गया पिछले जिले से आने वाले लोगों को 10 परसेंट महिलाओं को 10 फीसदी धार्मिक अल्पसंख्यकों को 5 फीसदी और दिव्यांगों को 1 फीसदी कोटा दिया गया 1972 से जारी सारक्षन व्यवस्था को 2018 में सरकार ने समाप्त कर दिया था सरकार के इन दोनों फैसलों का बांगलादेश की जनता ने दिल खोल कर स्वागत किया लेकिन बांगलादेश में भुचाल दो महीने पहले आया जब जून में हाई कोट ने सरकारी नौक्रियों के लिए आरक्षन प्रणाली को फिर से बहाल कर दिया यही नई कोट ने 2018 में आरक्षन की विवस्था को खत्म करने के सरकार के फैसले को भी गेर कानूनी बताया इस अदालती फैसले के बाद देश में बड़े पैमाने पर विरोत प्रदशन शुरू हो गए हालकि बांगलादेश की शेख हसीना सरकार ने उच्छ नयायाले के फैसले को सुप्रीम कोट में चुनौती दी सरकार की अपील के बाद सुप्रीम कोट ने हाई कोट के आदेश को निलंबित कर दिया मामले ने तूल और तब पकड़ लिया जब प्रदान मंतरी हसीना ने अदालती कारवाई का हवाला देते हुए प्रदर्शन कारियों की मांगों को पूरा करने से इंकार कर दिया सरकार के इस कदम के चलते चात्रों ने अपना विरोत तेस कर दिया प्रधान मंत्री ने प्रदर्शन कारियों को रजाकार की संग्या दी बांगलादेश में रजाकार उने कहा जाता है जिन पर 1971 में देश के साथ विश्वाज घात करके पाकिस्तानी सेना का साथ देने का आरूप लगा था 21 जॉलाई को सुप्रीम कोट ने हाई कोट के उस फैसले को पलड़ दिया जिसके तहत सभी सिविल सेवा नौकरियों के लिए दोबारा आरक्षन लागू कर दिया गया था अपने फैसले से सुप्रीम कोट ने आरक्षन की एक नई विवस्था दी जिसमें कहा गया कि सुतंतरता सिनानियों के वंशजों के लिए अपकेवल पांच फीसदी नौकरिया आरक्षित होंगी इसके अलावा दो फीसदी नौकरिया अलब संख्यकों या दिव्यांगों के लिए आरक्षित होंगी वहीं बाकी बचे पदों के लिए अदालत ने कहा कि ये योग्यता के आधार पर उम्मीदवारों के लिए खुले होंगे यानि 93 फीसदी भरतिया अनारक्षित कोटे से होंगी हालकि सुप्रीम कोट के फैसले के बाद माना जा रहा था कि वरोध परदर्शन खत्म हो जाएंगे लेकिन ऐसा नहीं हुआ और आंदोलन और भी तेज हो गया क्योंकि बात अब आरक्षन खत्म करने की मांग से कहीं आगे निकल चुकी थी छात्र संगटन और शेख खसीना सरकार आमने सामने थे प्रदान मंतरी शेख खसीना ने प्रदर्शन कारी छात्रों को आतंग की करार दे दिया तो छात्र संगठनों का आरोप था कि सरकान ने अपने समर्तों को खुश करने के लिए 30 पीसदी आरक्षन व्यवस्ता को कानून के रास्ते लागू करने की साजिश रची इसके बाद से ही चात्र संगठनों ने प्रधान मंतरी शेख हसीना के स्टीफे की मांग शुरू कर दी नतीजा ये रहा कि शेख हसीना को प्रधान मंतरी पत्स से स्टीफा दे कर सुरक्षा के लिए देश छोड़ कर जाना पड़ा तुवही मोदी सरकार वक्फ बोर्ड अदिनियम में बड़ा बदलाव करने जा रही है और संसत के मोजोदा सत्र में ही इस विधे को संसत में लाने की तयारी की जा रही है सुत्रों के मताबिक साथ या आठ अगस्त को ये बिल राज्यसभा में पेश किया जा सकता है वक्फ बोर्ड के पास देश भर में कितनी संपतिया है सरकार नया बिल क्यों लाने जा रही है नय बिल की मांग क्यों की जा रही है सब कुछ बताने से पहले आपको बताते हैं आखिर नय बिल से क्या कुछ बदलने वाला है जो संबंधित पक्ष हैं उनसे बात करें तभी तो आगे बढ़ेंगे दुनिया के पच्चास देशों की जितनी जमीन है उतना जमीन भारत में वकबोर के पास है मोधी सरकार वकबोर्ड के असीमित अधिकारों पर क्या कानूनी बुल्डूजर चलाने वाली है देश की राजनीती में ये सवाल साइक्लोन बनकर इसलिए खड़ा हुआ है क्योंकि सूत्रों के हवाले से खबर है कि मोधी सरकार वकबोर्ड के असीमित शक्तियों पर कैची चलाने की तयारी कर रही है इसके लिए केंद्र सरकार वकबोर्ड के अधिकारों में 40 संशोधन करने की तयारी कर रही है सूत्रों के मुदाबिक केंद्र सरकार वक्ट बोर्ड अधिनियम में करीब 40 संशोधन कर सकती है और इसके लिए विधयक को 2 अगस्त यानी शुक्रवार को ही मन्जूरी दी जा चुकी है सूत्रों के मुदाबिक विधयक में वक्ट बोर्ड को बेहिसाब ताकत देने वाली कुछ धाराएं निरस्त की जा सकती है इसमें सबसे बड़े कटोती उस अधिकार में होगी जो वक्ट बोर्ड को किसी भी संपत्ति को अपना बताने का अधिकार देता है इसके अलावा वक्ट बोर्ड में महिलाओं के प्रतने धित्यों को भी सुनेशित किया जा सकता है सूत्रों के मुताबिक इसके लिए सरकार इसी हफते राजसभा में बिल ला सकती है और खबर ये भी है कि वक्ट बोर्ड अधिनियम में संशुधन से पहले सरकार ने कई मुस्लिम बुद्ध जीवियों और वक्ट बोर्ड के सदस्यों से भी बात की है इस बिल को लेकर अभी तक सरकार ने कुछ नहीं कहा है लेकिन बीजेपी ने कहा है कि पारदर्शी विवस्था के लिए इस बिल का आना जरूरी है भारत में वक्ट बोर्ड के पाद 10 लाक एकर जमीन है अगर आप एरिया वाइस देखिए तो भारत में दुनिया में 50 ऐसे देश हैं जिनका चेतरफल भारत के वक्ट बोर्ड के पाद जो जमीन है उससे कम है ये बहुत ही खतरनाक है ये पहली बात तो पूरी तरीके से भेदभाव करता है जब भारत में हमने secular शब्द जोड़ दिया तो इस secularism के खिलाव है ये right to justice के खिलाव है one nation, one law का जो concept है उसके बिल्कुल खिलाव है सम विधान का मतलब होता है सम विधान ऐसा विधान जो सब के लिए समान हो वक्ट बोर्ड देसा विधान और किसी के लिए नहीं है इसलिए इसको पूरी तरीके से खतम करना चाहिए वक्ट बोर्ड के अधिकारों पर कटोती की खबर से मुस्लिम परसनल बोर्ड से लेकर विपक्शी पार्टियों में जबरदस्ट खलबली है मुस्लिम बोर्ड कह चुका है कि ये मुसल्मानों को परिशान करने की कोशिश है AIMIM अध्यक्ष असदुद्दीन ओवैसी कह चुके है कि केंद्र सरकार RSS के एजेंडे पर चल रही है और सरकार की नजर मस्जिदों और दर्गाहों की जमीन पर है समाजवादी पार्टी, कॉंग्रेस और इंडिया गडबंधन की दूसरी पार्टियों ने भी कहा है कि ये मुख्य मुद्दों से ध्यान भटकाने की कोशिश है बीजेपी शुरू से वक्ष बोर्ट और वक्ष की प्रापरटीस के खिलाफ रही है और इनका एक हिंदुत्वा का एजेंड़ा है RSS का एजेंड़ा है कि वो शुरू से वक्ष प्रापरटीस को और वक्ष बोर्ट को खतम करने की कोशिशे करती रही है बदलाओं के पीसे जो मन्शा है जो जाहर की गई है वो यह है कि हम वक्फ प्रापर्टिस का वेरिफिकेशन करेंगे कोई वक्फ बोड के कहने से कि यह वक्फ प्रापर्टी है मान नहीं लिया जाएगा देखिए असल में यह वक्फ जो होता है जमीन किसी भी काम के लिए चा को इनके हर हरकतों से सबको संदेह होता है इसलिए सरकार को पहले बात इस बात को सदन का अंतर ही कहने चाहिए बाहर मंत्री लोग बोलते हैं यह भी एक प्रंपरा ठीक नहीं है जब बिल आज आएगा विस्तार से तम इस पर चर्चा करेंगे वक्ट बोर्ड की मुश्किलें बढ़ाने वाले खबर ये भी है कि संशोधन की लिस्ट में ऐसा संशोधन भी है जिसमें वक्ट बोर्ड के खिलाफ पुराने विवादों की फिर से सुनवाई का रास्ता भी खुल सकता है वक्ट बोर्ड पर आरोप है कि पिछली सरकारों मिली असीमित शक्तियों की वज़ा से वक्ट बोर्ड ने कानून के खिलाफ मंदिर गुरुद्वारों की जमीन पर कबजा किया आम आदमियों की जमीन से लेकर गाओं की जमीन पर भी वक्ष संपत्ति का बोर्ड लगा दिया सूत्रों के मुताबिक वक्ष की ऐसी ही मनमानियों पर सरकार संशोधन वाला ब्रेक लगाने जा रही है तो एसम के मुख्यमंतरी एहमंत बिस्वा सर्मा के लेंड और लव जिहाद को लेकर दो नए कानून बनाने के ऐलान पर हंगामा बरपा है मंत्रा बिस्ट सर्मा के अलान किया गया उनकी तरफ से कि अब नए खानून के मताबिक असमे जमीन खरीदने से पहले सरकार से अनुमती लेना जरूरी होगा और साथ ही लवजिहाद करने वालों को अमरिकायद की सजा मिलेगी रिपोर्ट देखिए जोतु नाइना नि जोतिकी लावक के हागार कारा अजिवों काराण दो अनि रिपन को तरे में आज़ते। आ जते इंता रिलिजियोन नखी तांस्पर हुई शिल्जु माती मुसल्मने के निस्लु मुसल्मने माती हिंडुए तुबिसके कि महलें साल आनी बाहतीगा रोग कि वो अखहम पर करें में लिव दूब को ढखन को भीका वे ऐजार मुसल्मनाय नादी हिट्नि डिदय कि निगोंग आपे मुखा मति अरुमुड रुल़् पिशब है लर्ड पारिशन को निगोंगे निगोंगे है असम में लव जिहाद पर योगी मॉडल लागू होने वाला है योगी के बाद हिमन्त बिस्वश सर्मा लव जिहाद रोकेंगे असम के मुख्यमंत्री हिमन्त बिस्वश सर्मा के एलान के साथ ही विपक्षी दलों ने विरोध का जंडा बुलंद कर लिया है देश भर में वक्ट बोड की संपत्यों को लेकर पहले से ही चल रहे तूफान के बीच हिमन्त बिस्वश सर्मा ने लव जिहाद और लैंड जिहाद पर असम में नया कानून लाने की घोश्वशना कर दी है असम में जो कानून लाने की तैयारी की जा रही है उसमें लव जिहाद, अंतरधार्मिक जमीनों की खरीद फरोग और नई डोमिसाइल नीती पर फोकस किया गया है असम ने जमीनों की खरीद बिक्री पर नई नीती लाई जाएगी अंतरधार्मिक जमीनों का सौधार राज सरकार की मन्जूरी के बाद ही हो सकेगा यानी किसी एक धर्म के व्यक्ति को दूसरे धर्म के व्यक्ति की जमीन खरीदने या बेचने से पहले सरकार से एजाजत लेनी होगी हिमंता बिस्वसर्मा ने ये भी साफ कर दिया कि राज्य में लव जिहाद के मामलों को बरदाश्ट नहीं किया जाएगा नए कानून के मुताबिक लव जिहाद के आरोपियों पर सक्त एक्षन लिया जाएगा लव जिहाद में शामिल आरोपियों को उम्रकैड की सजा हो सकती है असम के मुक्षमंत्री हेमंद विस्वसर्मा ने राज्य के लोगों के अधिकारों को सुनिश्चित करने के लिए नई डो मिसाइल नीती बनाने का भी एलान किया है इस नीती के मुताबे नई नीती से असम में पैदा हुए लोगों के अधिकार सुरक्षित होंगे अब असम में पैदा हुए लोगों को ही सरकारी नौकरी मिल सकेगी इन दा प्रोसेस यू डेस्ट्रोई दा ट्रास्ट अब दा गर्ल हिमंत विश्वसर्मा के इस ऐलान के साथ ही विपक्षी दलों ने इसका विरोध करना शुरू कर दिया है कॉंग्रेस से लेकर समाजवादी पार्टी तक ने हिमंता के खलाफ मोर्चा खोल दिया है विपक्ष के मताबिक हिमंता का एलाग देश को मांटने वाला है हनी ट्रैप आप करवाएंगे फिर इसका मतलब लोगों से और उसके बाद मरकायद करा देंगे कोई भी इल्जाम कैसी भी लगा सकता है इसके कितना जबर्दर निस्यूज होगा केंद्र सरकार के वक्त कानून में संशोथन के फैसले पर पहले ही विवात गर्माया हुआ है ऐसे में हिमंता विश्व सर्मा ने असम में लव और लेंड जिहाद पर कानून बनाने का एलान कर विपक्ष को एक और मुद्दा दे दिया है जिसकी गूँज आने वाले दिनों में संसद के अंदर और बाहर लगातार सुनाई देगी तो चलिए अब बाद एक बाद फिर से बंगलादेश के क्योंकि वहां पर तक्ता त्वालरट हो गया है अवामी लीग के नेता के होटल में आगजनी बंगलादेश में आज आगजनी हुई जहां पर आठ लोगों की मौट इसकी है सबसे बड़ी खबर तो आज दिर राट लंदन रवाना हो सकती है शेख हसीना सुत्रों के हवाले से ये बड़ी खबर है बंगलादेश में तक्ता पलट की सुचना है अवामी लीग के नेता के होटल में आगजनी भी की गई और बंगलादेश में आज आगजनी में आठ लोगों की मौट हो गई खबर ये भी आ रखी है सुत्रों के अवाले से कि आज देर राट तक लंदन के लिए रवाना हो सकती है शेख हसीना फिलहाल भारत में गाज़ियाबाद के हिंडन एयर बेस पर शेख हसीना उतरी थी और अभी जो जानकारी सामने आ रही है इस वक्त कि ये सबसे बड़ी खबर सुत्रों के अवाले से जानकारी में लगी है कि आज देर राट तक लंदन के लिए रवाना हो सकती है शेख हसीना तो वहीं अयोध्या ग्यांग्रेप की घटना में समाजवादी पार्टी चारों तरफ से घिर चुकी है तो बीजेपी सवाल कड़े कर रही है आखिरकार समाजवादी पार्टी के कारिकरता आरोपी मौईद को आखिर क्यूं बचवा जा रहा है तो वहीं अकलेश श्यादो पार्टी अब भी मौईद को पार्टी में बनाये रखना चाहती है देखिए रिपोर्ट हमें उस वालिका की भविश्य की चिंता है और अखलेश यादों को अपने वोट की चिंता है पार्टी ने एक उच्चत लिए कमेटी का गठन का लिया है आउर इने टेस्ट होना चीह अगर साथ साथ से जाद है किसी की सजा का कोई प्रावदान है तो कि तुमाजवादी पार्टी जब जब पावर में रही है तब तब कि लोगों ने अराजगता की है गुन्डई की है जोलेवाले लोगों का अत्या किया है अरोपी मोईत को बचाने का आरोप लगा है मस कन्या का शील हरण हुआ है और इस मस कन्या के शील हरण को बरदाश्त नहीं करेगी पार्टी ये पार्टी ने उनको आश्वस्त किया है हमें उस बालिका की भविश्य की चिंता है और अखलेश यादों को अपने वोट की चिंता है अयोध्या कांड के बाद योगी सरकार पूरे अक्षन में है तो बीजेपी ने भी समाजवादी पार्टी के खिलाब मोर्चा खोल दिया है पोस्टर वोर हो रहे हैं और डियन ने टेस्ट की मांग पर निशाना साधा जा रहा है अयोध्या कांड में सियासी बयान बाजी के पीच जहां अबधेश प्रसाद के पास सफाई देने के अलावा कुछ नहीं बचा तो वहीं समाजवादी पार्टी को अब कॉंग्रिस का साथ मिल गया है जो भी आरूपी है जो भी कल्पिट है उसके खिलाब कानून में जितनी कड़ी से कड़ी सजा हो कड़ी से कड़ी सजा हो सजा दिलाई जाए और जो भी आरूपी हो यहां तक उसको फांसी दिलाई जाए सुनें सुनें पार्टी ने एक कमेटी का गठन का लिया है यह राजिनीत का विश्य नहीं सुद्ध अपरादी विश्क अखले स्यादों जी मुखवंती रहे हैं अन्वोस हील है अब उन्होंने जो भी कहा होगा सोच समझ कर कहा होगा उनके पास कोई शोत होगा तो उन्होंने डिने टेस्ट के अगर बात की है कानून अगर हो सकता है नारको टेस्ट हो सकता है तो होना चाहिए डिने टेस्ट नारको टेस्ट की राजनीती पर यूपी के डिप्ली सियम भरजेश पाठक ने बड़ा हमला किया और कहा कि समाजवादी पार्टी के डिने में गुंडा गर्दी है और ये पार्टी पलातकारियों को सन्नक्षन देती आई है हाला कि अखिलेश यादव डिने टेस्ट की मांग पर अडिग है जिसमें कोई पॉलिटिकल पार्टी अगर समाजवादी पार्टी ये बात कहती है कि डिने टेस्ट होना चाहिए कैसे मुख्यमंत्री है ये इने कौन राय दे रहा है ये कानून किसका संसोधित है yeah ये इनिका संसोधित कानून है धोजारतेईस का जिसमें ये कहा गया है कि डिने टेस्ट होना चाहिए अगर साथ साथ से जादे किसी की सजा का कोई प्रावदान है तो तो क्या गलत मांगा और उनके परिबार के लोग कह रहे हैं और वहां भी पुलिस सच्चाई जानती है जो गुंडेपन पे हैं जो असमाजिक तत्वपन पे हैं पूरे प्रदेश में लोकसभा चुनाओं के बाद जिजधंग से इन लोगों ने कहर बरपाने का काम भोली भाली जंता पर कर रहे हैं समाजवादी पार्टी को इसका खामयाजा भोगतना पड़ेगा चाहें बलिया हो चाहें अयोध्या हो घटनाओं ने इन मन जजचकोर करके रख दिया है जितनी निंदा की जाए कम है और समाजवादी पार्टी जब जब पावर में रही है तब तब इन लोगों ने अराजकता की है गुंड़ाई की है गोले भाले लोगों का हत्या किया है और पूरी सरकार विडित परिवार के साथ खड़ी है हर इस्तित में हम नयाय चुकि आयोधिया हमेशा से सियासत के केंदर में रहा है ऐसे में समाजवादी पार्टी अपने उपर लगे दाक को मिटाने की कोशिस में है बहरहाल सवाल ये उठ रहे है कि मौईद खान के खिलाब समाजवादी पार्टी अब तक एक्शन क्यों नहीं ले पाई समाजवादी पार्टी का डेलिगेशन अब तक पीडित परिवार से क्यों नहीं मिला या डियन्ने की मांग से इस केस को उलजाने की कोशिस हो रही है ये सवाल भले ही बीजेपी की तरफ से उठाए गए हो लेकिन जवाब समाजवादी पार्टी के पास नहीं है और उकरेंगे जैपूर से मिल रही बड़ी खबर का कॉंग्रेस लोगसभा प्रतियाशी अनिल चोपड़ा ने हाई कोट में याचिका लगाई जैपूर ग्रामी लोगसभा चुनाओं के मदगर्ना के खिलाफ ये याचिका दाखिल के गई भाजपा प्रत्याशी राव राजवेंडर सिंग को विजए खुशित करने को चुनाओती दीकर ये कोट में याच्विका पर 13 अगस्त को हाई कोट के कल्पीट में सुनवाई होगी हाई कोट में जस्टिस सुमा शंकर व्यास के अदालत में सुनवाई होनी है इस वक्त के ये सबसे बड़ी खबर है कॉंग्रेस के प्रत्याशी रही लोकसवा चुनाओ में अनिल चूपडा ने हाई कोट में याच्विका दाखिल की है पूर का दर्वाजा खटखटाया है जैपूर से इस वक्त की ये सबसे बड़ी खबर आपको बता रहे हैं कॉंग्रेस लोगसभा प्रतियाशी अनिल चोपडा ने हाई कोर्ट में याचिका दाखिल किया है जैपूर ग्रामी लोगसभा चुनाव की मतगर्णा के खिलाफ ये याचिका दार की गई है विजेपी प्रतियाशी रव राजेंदर सिंग को विजई घोशित करने पर चुना पहलत में सुनवाई होगी और इस से पहले लोगसभा चौनाव को लेकर के जैपूर ग्रामी लोगसभा सीट पर आरोप ठरोन का सिलसला चुला ओंजाए नरोप्रारी का ब्याव रहा प्रतियाशी रहे अनिल चोपडा ने हाई कोर्ट का दरवाजा खटखटा आया है साथी साथ इसी खबर पर ज्याद अज़ानकारी के साथ सायोगी राकेश शर्मा फोन लाइन पर जूट चुके हैं राकेश के अज़ानकारी बिल्किल देखिए जिस तरीके से जेपर गार्मिन लोगसबा चीट का जब पढ़नाम जारी किया जा रहा था तो बहुत कम अंतरों से हारजीत का ये मामला रहा था और उस समय जो हारजीत को लेकर विबाद भी हुआ था लेकिन ततकालिज जो उस समय प्रिशासर ने इस मामले को समय करके और शांत करवा दिया था लेकिन अब जो कॉंग्रिस के पराजित प्रत्यासी हैं अनिल चोपड़ा उन्होंने हाई कोड में एक याची का दायर की है और शियाची का हाई कोड ने आज इसमें जो जशिस मसंकर व्यास की जो एकन पीठ है वहाँ पर याची का लगी है और इसमें जो अनिल चोपड़ा है उसने आरोप लगाए हैं कि चुनाओ पर नाम जो जारी किया गया है वो गलत है उसमें कहीं न कहीं जो अधिकारी थे वहाँ निरवाचन अधिकारी और प्रिशासन के अधिकारी उनके मिली बगत की और चुनाव परणाम को रड़ करके एवियम सेट पोश्टल वेलाटों की फुरनर मतगरना की मांग इसमें की गई है साथी मतगरना इसका के CCTV फोटेज वे अन्य ऐसे जो सबूत हैं उनको भी इसमें सामिल करने की जाच में सामिल करने की मांग की गई है बिलकुल बहुत शुक्रिया राकेश तमाम जानकारी के लिए राव राजवेंदर सिंग 1615 बोटों से मैज जीते थे और इसी को लेकर के अब सवाल खड़े कर रही है कॉंग्रेस पाती